नमस्कार किसान भाईयों प्रशीफाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राशी आपके साथ आईए देखते हैं उत्तर प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फसलों के क्या कुछ दाम रहे तो शुरुआत हम करेंगे लगनओ की मंडी के साथ जहा की मंडी में 5561, पीली मकका दाम 2150 और गेहुं के दाम तेज्सों रुपए रहे वहिए बात कर लेते हैं आजमंगर की मंडी की जहां पर धान के दाम 2040 रुपे, चावल के दाम 2670 गेहुं के दाम 7575 और जौ के दाम 2775 रुपे रहे अलिगर की मंडी में धान के दाम 3880, चावल के दाम 2950 रुपे रहे, सफेद जुआर के दाम 2880 रुपे रहे, बाजरा संकर के दाम 2350 रुपे रहे, पिली मक्का के दाम 3070 रुपे रहे, गेहूं के दाम 2540 रुपे रहे, और जौ के दाम 2930 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं चावा की मंडी की जहाँ पर धान के दाम 2040 रुपे रहे, चावल के दाम 2350, बाधरा संकर के दाम 2150, फिली मका के दाम 280, गेहुं के दाम 2280 और जो के दाम 2865 रुपे रहे जालों की मंडी की बात करें तो यहाँ पर गेहुं के दाम 296 रुपे रहे और जो के दाम 271 रुपे रहे, वहें जहासी की मंडी में चावल के दाम 2530 रुपे रहे, गेहुं के दाम 2755 रुपे रहे और जो के दाम 2760 रुपे रहे, बारबंकी की मंडी में धान के दाम 2040, चाव हुई काली उरत के दाम 9,210 रोपे रहे हरी मुंग के दाम 9,025 रोपे रहे छोटे चने के दाम 5,860 चने के दाम 65,750 दाल के दाम 10,112, मसूर दाल के दाम 9,220 रुपे रहे गाजियाबाद की मंडी की बात करें तो यहाँ पर काली उरत के दाम 8,400, हरी मुंग के दाम 8,200, छोटे चने के दाम 5,800, चने की दाल के दाम 6,400, सफेद मतर के दाम 6,000 रुपे रहे अरहर दाल के दाम 10,100, मसूर चोटे दाने के दाम 7,650 रुपे रहे और मसूर दाल के दाम 9,300 रुपे रहे चोटी मुंगफली के भाव 7,200, सफेद तल के भाव 13,900, काली सरसो के भाव 6,200, सरसो तेल के भाव 15,500, सरसो खली के भाव 39,000 रुपे रहे परानसी की मंडी में चोटी मुंगफली के भाव 7,450, सफेद तल के भाव 13,200, सरसो तेल के भाव 16,185, अलसी जोटे दाने के भाव 6,400 रुपे रहे ललितपुर की मंडी में चोटी मुंगफली के भाव 5,870, सफेद तल के भाव 12,650 रुपे रहे तो किसान भाईयों ये रहा आज का उतर प्रदेश का मन्डी भाव अपडेट क्रशी से जोड़ी और बेखबरों की अपडेट के लिए आप बने रहें क्रशी फाई के साथ धनिवाद